नमस्कार, मेरा नाम है साजिब और आप देखना शुरू कर चुके हैं next9 news nation. Bihar में हमने काफी राजनीतिक उठापटक देखा कि कैसे नीतीश कुमार ने भाजपा से अपना नाता तोड़ दिया तो नीतीश कुमार पलटू चाचा और पलटू राम कहलाने लगे। जी हाँ, वही नीतीश कुमार जो भाजपा में गए थे तो उस समय पलटू राम नहीं कहला रहे थे, लेकिन अब वो फिर से राजद के साथ चले गए हैं तो वो पलटू राम और पलटू चाचा कहला रहे हैं। बता दें कि अपने राजनीतिक करियर का शुरुआत लालू यादव के साथ नीतीश कुमार ने किया था। उसके बाद लालू यादव को काफी धोखा दिया नीतीश कुमार ने अपने राजनीतिक करियर में, और भाजपा के साथ भी काफी ज्यादा धोखा किया है। और एक बार फिर से उन्होंने लालू के साथ धोखा करके भाजपा के साथ गए थे और भाजपा के साथ फिर धोखा करके लालू के साथ आ गए, तो अब वो पलटू चाचा कहलाने लगे। भाजपा उन्हें पलटू राम कहने लगी। पलटू राम उस समय नहीं कहती थी जब वो भाजपा में थे, लेकिन अब राजद में आ गए हैं तो पलटू राम और पलटू चाचा हो गए। खैर, ये सब है राजनीति की बातें। अब हम जो मुख्य बात करेंगे कि अभी 24 अगस्त को इस सरकार को अपना फ्लोर टेस्ट देना है। उससे पहले 16 अगस्त को मंत्रियों के नाम सामने आएंगे, नाम जो है साफ हो जाएंगे, पर्दा उठ जाएगा मंत्रियों के नाम से। अब इसमें भी विवाद छिड़ सकता है। सबसे पहले तो परिवार ही टूटेगा, क्योंकि हमारे तेज प्रताप भैया ने स्वास्थ्य मंत्रालय की मांग कर दी है। जी हाँ, स्वास्थ्य मंत्रालय की मांग कर दी है और बड़े भाई हैं, वर्चस्व है। देखिए, स्वास्थ्य मंत्रालय के लिए वहां पर कुछ है ही नहीं उनके पास, ना शालीनता है ना स्वाभाविक है। कभी किसी पत्रकार से लड़ जाते हैं तो कभी किसी से लड़ जाते हैं और अपने परिवार की छवि का जो है वहां पर ध्यान नहीं रखते। खैर चलिए, ये तो हुई तेज प्रताप यादव की बात, लेकिन अब करते हैं कांग्रेस की बात। ऐसे तो सारे राज्यों से साफ हो गई है, लेकिन जिस राज्य में है वहां भी महाशय को मंत्री पद चाहिए, और मंत्री पद एक दो नहीं चाहिए, चार, कम से कम चार, ज्यादा से ज्यादा आप इनको जितने भी दे दे, लेकिन कम से कम चार मंत्री पद कांग्रेस को मिलना ही चाहिए। कांग्रेस ने अपना, वहीं हिंदुस्तानी आवामी जो मोर्चा है वहां पर जीतन राम मांझी की पार्टी, जीतन राम मांझी ने भी मुंह खोल दिया है और कहा है दो मंत्रालय चाहिए। अब देखना ये दिलचस्प होगा कि मंत्रालय की रेस में, मंत्री की रेस में कौन कौन चेहरा आगे रहता है और किसके किसके नाम सामने आते हैं। क्या इसको भी लेकर के विवाद हो सकता है, क्या परिवार टूट सकता है, और कई सारी बातें हैं, कई सारे सवाल हैं जो यहाँ पर खड़े होते हैं। तो अब ये देखना दिलचस्प होगा कि 16 अगस्त को मंत्रियों के नाम सामने आने के बाद क्या 24 अगस्त को फ्लोर टेस्ट में ये सरकार पास हो पाएगी। फिलहाल इस खबर में इतना ही। तब तक के लिए बने रहे और देखते रहे next9news nation.